Hello everyone, welcome to my channel. You are watching English Study with Shweta Chauhan. Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे translation from Hindi to English. एक दिन की बात है जब एक साइकोलॉजी टीचर अपने स्टूडेंट्स को स्ट्रेस से निपटने के लिए उपाय बता रहे थे। उन्होंने अपने हाथ में पानी का ग्लास उठाया और एक प्रश्न पूछा। उन्होंने पूछा कि ये पानी का ग्लास कितना भारी है। एक एक करके सभी विद्यार्थियों ने उत्तर देना शुरू किया। कुछ का जवाब था आधा लीटर, एक ने कहा एक लीटर। सबने अपने अपने अनुमान से प्रश्न का उत्तर दिया। तभी अध्यापक ने कहा, मेरी नज़र में इस ग्लास का कितना भार है ये मायने नहीं रखता, बल्कि ये मायने रखता है कि इस ग्लास को कितनी देर तक मैं पकड़े रखता हूँ। अगर मैंने इसे एक या दो मिनट पकड़े रखा तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर मैं इसे एक घंटे पकड़े रखूँगा तो मेरे हाथ में दर्द होने लगेगा। लेकिन अगर मैं इसे एक दिन के लिए पकड़ता हूँ तो मेरी बाँह बिल्कुल सुन्न हो जाएगी। सभी स्थितियों में पानी के ग्लास का भार नहीं बदलेगा, लेकिन जितनी देर मैं इसे पकड़ूंगा ये उतना ही भारी होता जाएगा। जीवन में तनाव और चिंताएं पानी के ग्लास की तरह हैं। उनके बारे में कुछ देर सोचें तो कुछ नहीं होगा, उनके बारे में थोड़ा लंबा सोचेंगे तो वो आपको दुखने लगते हैं, और यदि आप दिन भर उनके बारे में सोचते हैं तो आप सुन्न महसूस करेंगे और कुछ भी करने में असमर्थ। एक दिन की बात है, या फिर कहें एक दिन था, ठीक है, तो इसकी इंग्लिश होगी it was one day. It was one day जब एक साइकोलॉजी टीचर अपने स्टूडेंट्स को स्ट्रेस से निपटने के लिए उपाय बता रहे थे। ठीक है, तो जब, यहाँ पर जब एक कनेक्टिव वर्ड है और इसकी इंग्लिश होगी व्हेन। ठीक है, व्हेन अ साइकोलॉजी टीचर, जब एक साइकोलॉजी टीचर अपने विद्यार्थियों को, अपने स्टूडेंट्स को स्ट्रेस से निपटने के लिए उपाय बता रहे थे। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो सेंटेंस है ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस से है। Psychology teacher was telling his students how to deal with stress. ठीक है, स्ट्रेस से कैसे निपटें, इसको हम इंग्लिश में कहेंगे how to deal with stress. Stress मतलब तनाव। Okay, it was one day when an psychology teacher was telling his students how to deal with stress.
उन्होंने अपने हाथ में पानी का ग्लास उठाया। ठीक है, ये सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट से। किसी चीज़ को उठाना, उसे हम या तो पिक कह सकते हैं या फिर रेज। ठीक है, आप पिक भी यूज़ कर सकते हैं और रेज भी। अब पास्ट इंडेफिनिट है तो Verb की सेकंड फॉर्म लगेगी जो होगी रेज्ड या फिर picked. He raised a glass of water. उन्होंने अपने हाथ में पानी का ग्लास उठाया। He raised a glass of water in his hand. ठीक है, इतना क्लियर है। उसके बाद क्या है, और एंड एक प्रश्न पूछा। ये सेंटेंस भी पास्ट इंडेफिनिट से है। प्रश्न पूछना, इसको हम बोलेंगे आस्क का क्वेश्चन, लेकिन सेंटेंस पास्ट में है तो हम आस्क की सेकंड फॉर्म आस्क्ड का यूज़ करेंगे। Asked a question. He raised a glass of water in his hand and asked a question. उन्होंने पूछा, ही इंक्वायर्ड। ठीक है, इंक्वायर्ड यानी पूछताछ करना। आप इंक्वायर की जगह आस्क का भी यूज़ कर सकते हो। ठीक है, ही इंक्वायर्ड, ये पानी का ग्लास कितना भारी है। ठीक है, उन्होंने ये प्रश्न पूछा था, ये पानी का ग्लास कितना भारी है। इसे हम इंग्लिश में कहेंगे how heavy is this glass of water. How heavy यानी कितना भारी है, is this glass of water, ये पानी का ग्लास कितना भारी है। How heavy is this glass of water, इस तरह ये सेंटेंस बनेगा। अगर आपको बोलना हो ये पानी का ग्लास कितना हल्का है, तो आप कहेंगे how light is this glass of water. Light यानी हल्का, तो ऐसे सेंटेंस how से स्टार्ट होंगे। How heavy is this glass of water. एक एक करके सभी विद्यार्थियों ने उत्तर देना शुरू किया। ये सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट से, और एक एक करके को हम इंग्लिश में कहते हैं one by one. One by one यानी एक एक करके। सभी विद्यार्थियों ने उत्तर देना शुरू किया। सब्जेक्ट है सभी विद्यार्थी, ठीक है, all the students, all the students started answering. ठीक है, शुरू किया, शुरू करना यानी स्टार्ट करना, ठीक है, और स्टार्ट की सेकंड फॉर्म क्या होगी, स्टार्टेड। कुछ का जवाब था आधा लीटर, एक ने कहा एक लीटर, The answer for some, answer for some यानी कुछ का जवाब था, ठीक है, कुछ का जवाब था। The answer for some was half a litre, ठीक है, आधा लीटर यानी हाफ अ लीटर। और एक ने कहा वन सेड वन लीटर, ठीक है। One by one all the students started answering. The answer for some was half a litre, one said one litre. सबने अपने अपने अनुमान से प्रश्न का उत्तर दिया। सबने, इसकी इंग्लिश होगी एवरी वन, या फिर आप कह सकते हैं everybody. Okay, everyone answered the question. जो ये सेंटेंस है ये पास्ट इंडेफिनिट से है, राइट। और जवाब देना, उत्तर देना को हम इंग्लिश में कहते हैं आंसर, और आंसर की second form answered. Everyone answered the question, सबने प्रश्न का उत्तर दिया अपने अपने अनुमान से। अनुमान को हम इंग्लिश में कहते हैं गेस, ठीक है। Everyone answered the question by their own guess. तभी अध्यापक ने कहा, देन द टीचर सेड, मेरी नज़र में इस ग्लास का कितना भार है ये मायने नहीं रखता। In my opinion, in my opinion यानी आ, मेरे विचार से, मेरी नज़र में, ठीक है। In my opinion the absolute weight doesn't matter. इस ग्लास का जो भार है, ठीक है, जो सही ढंग का भार है वो मायने नहीं रखता, doesn't matter. In my opinion the absolute weight doesn't matter. बल्कि ये मायने रखता है कि इस ग्लास को कितनी देर तक मैं पकड़े रखता हूँ। बल्कि को हम इंग्लिश में बोलेंगे in fact. In fact it depends on how long I hold it. How long यानी कितनी देर, कितने लंबे समय तक। How long I hold it, मैं इसे पकड़े रहता हूँ। होल्ड यानी पकड़ना, किसी चीज़ को पकड़ना। और यहाँ पर जो इट है ये यहाँ पर ग्लास ऑफ वाटर के लिए यूज़ हुआ है। In fact it depends on how long I hold the glass of water, या फिर आप सिंपली इट का यूज़ कर सकते हैं। अगर मैंने इसे एक या दो मिनट पकड़े रखा तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर, अगर को इंग्लिश में कहते हैं if. If I hold it for one और टू मिनट्स, इफ यदि, आई होल्ड इट मैं इसे पकड़े रखता हूँ, फॉर वन और टू मिनट, एक या दो मिनट के लिए, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। It will not be a problem. अगर मैं इसे एक घंटे पकड़े रखूँगा तो मेरे हाथ में दर्द होने लगेगा। इफ़ यानी अगर, इफ़ आई होल्ड इट, मैं इसे पकड़ूंगा फॉर एन आवर, एक घंटे के लिए, तो मेरे हाथ में दर्द होने लगेगा। I will have an ache in my arm.
आर्म यानी हाथ में, बाँ में, ठीक है, और एक यानी दर्द। I have an ache in my arm. अगर मैं इसे एक दिन के लिए पकड़ता हूँ तो मेरी बाँ बिल्कुल सुन्न हो जाएगी। If I hold it for a day, अगर मैं इसे एक दिन के लिए पकड़ता हूँ, my arm will feel numb and paralysed. My arm यानी मेरी बाँ बिल्कुल सुन्न हो जाएगी, will feel numb and paralysed. Numb and paralysed का मतलब होता है एकदम सुन्न हो जाना, लकवाग्रस्त हो जाना, जो बिल्कुल भी रिस्पॉन्सिबल ना हो किसी भी काम में, ठीक है, paralysed and numb. If I hold it for a day, my arm will feel numb and paralysed. सभी स्थितियों में पानी के ग्लास का भार नहीं बदलेगा। इन ऑल केसेस, केस यानी स्थिति, in all cases the weight of the glass यानी ग्लास का भार विल नॉट चेंज, नहीं बदलेगा। जो ग्लास का भार है वो नहीं बदलेगा, वो चेंज नहीं होगा। लेकिन बट जितनी देर मैं इसे पकड़ूंगा ये उतना ही भारी होता जाएगा। The longer I hold it the heavier it will become. The longer I hold it मतलब जितना लंबा मैं इसे पकड़ूंगा, जितने समय के लिए मैं इसे पकड़ूंगा, the heavier it will become, उतना ये भारी होता जाएगा। जीवन में तनाव और चिंताएं पानी के ग्लास की तरह हैं। The stresses and worries, stresses यानी तनाव और चिंताओं को हम इंग्लिश में कहते हैं वरीज, ठीक है। तो stresses and worries in life are like the glass of water. जीवन में तनाव और चिंताएं, the stresses and worries in life पानी के ग्लास की तरह हैं, are like the glass of water. उनके बारे में कुछ देर सोचें तो कुछ नहीं होगा। Think about them for a while, for a while यानी कुछ देर के लिए, कुछ क्षण के लिए। Think about them for a while, उनके बारे में कुछ देर सोचें तो कुछ नहीं होगा। Nothing will happen, nothing will happen यानी कुछ नहीं होगा। उनके बारे में थोड़ा लंबा सोचेंगे तो वो आपको दुखने लगते हैं। Think about them a bit longer, a bit longer यानी थोड़ा लंबा सोचना, थोड़ा ज़्यादा सोचना। Think about them a bit longer तो वो आपको दुखने लगते हैं। Then they begin to hurt you. Hurt यानी दुख पहुंचाना, चोट पहुंचाना। They begin to hurt you, जो आपकी चिंताएं, जो आपके तनाव हैं, वो आपको हर्ट करने लगते हैं, वो आपको दुखने लगते हैं। और यदि आप दिन भर उनके बारे में सोचते हैं तो आप सुन्न महसूस करेंगे।
कुछ भी करने में असमर्थ। एंड और if you think about them all day long, आप दिन भर उनके बारे में सोचते हैं तो आप सुन्न महसूस करेंगे। You will feel paralysed. Paralysed यानी लकवाग्रस्त, एकदम सुन्न हो जाना। You will feel paralysed और कुछ भी करने में असमर्थ। Incapable of doing anything. Incapable का मतलब होता है कुछ भी न कर पाना, असमर्थ होना। ठीक है, इनकैपेबल ऑफ डूइंग एनीथिंग, कुछ भी करने में असमर्थ।
Well, this is the end of the video. If you like, then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this.